नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और मैं हूं तरुण। छत्तीसगढ़ के Ambikapur से Delhi के हजरत निजामुद्दीन स्टेशन के बीच गुरुवार यानी आज पहली एसी ट्रेन शुरू की गई। Ambikapur निजामुद्दीन Ambikapur साप्ताहिक विशेष ट्रेन पूरी तरह वातानुकूलित है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पहले ही दिन ट्रेन आधे घंटे देरी से रवाना हुई, यानी कि नौ बजकर तीस मिनट के समय से रवाना होने वाली ट्रेन आज सुबह दस बजे छूटी। इस बीच मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है, यह ट्रेन सामान्य एक्सप्रेस होती तो अधिक बेहतर होता। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने अधिकृत सोशल मीडिया अकाउंट से लिखा है, Ambikapur से निजामुद्दीन के लिए नई रेल शुरू हो रही है। इसके लिए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को छत्तीसगढ़ की ओर से साधुवाद। विडंबना है कि एक आदिवासी इलाके की ट्रेन पूरी एसी है और वह भी स्पेशल श्रेणी की, जिसका बहुत किराया होगा। सामान्य एक्सप्रेस हो जाए तो जनता को सुविधा होगी, ऐसा कहना छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी का है। ट्रेन के शुभारंभ के अवसर पर Ambikapur में केंद्रीय जनजाति कार्य राज्य मंत्री रेणुका सिंह और भटगांव के विधायक पारसनाथ रजवाड़े मौजूद रहे। आपको बता दें, 14 जुलाई को शून्य शून्य आठ छः चार Ambikapur निजामुद्दीन स्पेशल ट्रेन सुबह नौ बजकर तीस बजे रवाना की जानी है। इस गाड़ी को पहले दिन स्पेशल के रूप में चलाया गया है। अधिकारियों ने बताया, इस गाड़ी का नियमित परिचालन दिनांक 19 जुलाई से किया जाना है। गाड़ी संख्या शून्य चार शून्य चार तीन शून्य चार शून्य चार चार Ambikapur निजामुद्दीन निजामुद्दीन Ambikapur साप्ताहिक विशेष ट्रेन निजामुद्दीन से प्रत्येक मंगलवार को रवाना होगी। वहां से छूटने का समय 11 बजे निर्धारित है। यह ट्रेन अगले दिन शाम को सात बजकर तीस मिनट पर Ambikapur पहुंचेगी। 21 जुलाई से यह ट्रेन Ambikapur से प्रत्येक गुरुवार को नियमित चलने लगेगी। Ambikapur में इसके छूटने का समय सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट होगा। पूरा दिन और पूरी रात का सफर कर यह ट्रेन चार बजकर पैंतीस मिनट पर निजामुद्दीन स्टेशन पहुंचेगी। अभी के लिए बस इतना ही। जुड़े रहें RJ न्यूज़ के साथ।